अस्सलाम वालेकुम जी। In this lesson we are going to learn के मल्टीपल आर्ट बोर्ड्स कैसे क्रिएट किए जाते हैं, आर्ट बोर्ड्स को रीनेम कैसे किया जाता है, उनकी प्रॉपर्टीज़ को कैसे चेंज किया जाता है, और बिल्कुल ऐसे ही वेरी सिमिलर कि Layers को ग्रुप कैसे किया जाता है, इनको रीनेम कैसे किया जाता है, और मल्टीपल आर्ट बोर्ड्स के ऊपर अपने आर्ट वर्क को कैसे मैनेज किया जा सकता है। So let's have a look on them. हमने दो तरह के डिज़ाइंस बनाए, जिसमें एक design में हमने सॉलिड बैकग्राउंड रखा और सेकंड में हमने इमेज को यूज़ किया। तो अब मैं क्या करूँगा, मैं दोनों आर्टवर्क्स को सेपरेट आर्ट बोर्ड्स के ऊपर प्लेस करूँगा। सो, अगर आप लेफ़्ट साइड पे देखें तो हमने कुछ टूल्स को यहाँ से यूज़ किया था, टेक्स्ट टूल को, शेप टूल को, आ, इसके अलावा जी सिलेक्शन टूल्स को यूज़ किया था। तो यहाँ पे अब हम एक और टूल का इस्तेमाल करेंगे, that is artboard tool. So मैं इस आर्ट बोर्ड पे क्लिक कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे लेके आता हूँ। अपने कैनवास के ऊपर मैं कोई भी आर्ट बोर्ड ड्रॉ कर सकता हूँ। बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप कोई शेप ड्रॉ करते हैं, ऐसे ही आप आर्ट बोर्ड ड्रॉ कर सकते हैं और बाद में इसकी डायमेंशंस को चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आर्ट बोर्ड कोई भी रख लेता हूँ। फॉर एग्जांपल मुझे थाउजेंड बाय थाउजेंड चाहिए, तो एग्जैक्टली तो शायद मैं नहीं ड्रॉ कर सकूँ, तो हम इसको यहाँ पे प्लेस कर लेते हैं। ठीक है, अब मैंने इसकी प्रॉपर्टीज़ ओपन करनी है। सो मेरा ये वाला आर्ट बोर्ड सेलेक्टेड है, यहाँ आपको डॉटेड लाइन से पता चल रहा होगा। तो मैं आर्ट बोर्ड आर्ट बोर्ड वाले टूल के ऊपर आके डबल क्लिक कर रहा हूँ। सो इसने आर्ट बोर्ड टू की प्रॉपर्टीज़ मेरे सामने ओपन कर दी हैं। तो जो इसकी विड्थ है हम उसको thousand by thousand points set कर देते हैं। सो अब ये जो सेकंड आर्ट बोर्ड है that have an equal dimensions जो कि इस आर्ट बोर्ड की हैं। ये तरीका है जी आर्ट बोर्ड क्रिएट करने का। बिल्कुल ऐसे ही आप मज़ीद और भी आर्ट बोर्ड्स क्रिएट कर सकते हैं। इसको फिल वक्त के लिए हम डिलीट कर लेते हैं। सो, मैंने क्या किया, आर्ट बोर्ड सेलेक्ट किया, यहाँ से टूल, मैं जिस आर्ट बोर्ड के ऊपर क्लिक करूँगा वो आर्ट बोर्ड सेलेक्ट हो जाएगा। तो सेकंड आर्ट बोर्ड मैंने सेलेक्ट किया और अपने कीबोर्ड से डिलीट का बटन प्रेस कर दिया। हम क्या करेंगे, हम चाहते हैं कि जो कंटेंट हमने इस आर्ट बोर्ड में यूज़ किया था वही कंटेंट हमें सेकंड आर्ट बोर्ड में चाहिए। हम उसको बाद में थोड़ा सा चेंज कर लेंगे, थोड़ा सा ट्वीक्स उसमें ख़ुद से कर लेंगे। सो, मैंने आर्ट बोर्ड लिया दोबारा से, यहाँ से सेलेक्ट किया, ये मेरा एक ही आर्ट बोर्ड है जो कि सिलेक्टेड है, और अगर मैं ऑल्ट को प्रेस करूँ तो आपको डबल कर्सर्स नज़र आते हैं। सो, मैं ऑल्ट को प्रेस करते हुए अपने माउस से क्लिक कर रहा हूँ और इसको यहाँ पे रिलीज़ कर देता हूँ। सो इस वाले आर्ट बोर्ड में से लेट्स रिमूव द इमेज और इस रेक्टेंगल को वापस लेकर आते हैं, ठीक है। और अगर हम इसमें देखें तो इसमें हमें रेक्टेंगल नज़र नहीं आ रहा बिकॉज़ वो हमने हाइड किया हुआ था और उसने हिडन ऑब्जेक्ट्स को, या अगर आपका कोई ऑब्जेक्ट लॉक है तो ये लॉक्ड और हिडन ऑब्जेक्ट्स को कॉपी नहीं करेगा। सो, इसके बाद जी हम आर्ट बोर्ड्स को रीनेम कर लेते हैं। मैं विंडोज़ में जा रहा हूँ और यहाँ से जाके हम आर्ट बोर्ड्स का प्रॉपर्टीज़ पैनल ओपन करते हैं। So there is artboards, artboard one, इसको हम नाम असाइन करते हैं जी कोटेशन, आगे ब्रैकेट में लिख लेते हैं सॉलिड, मतलब सॉलिड बैकग्राउंड के साथ है ये, एंड दिस इज़ कोटेशन, और इसको कर लेते हैं इमेज, ठीक है। सो यहाँ पे आपने नंबर्स याद रखने हैं। सो सॉलिड जो वाला जो आर्टवर्क है वो आर्टबोर्ड नंबर वन पे है और इमेज वाला नंबर टू पे है, क्योंकि जब आप अपने आर्टवर्क को सेव करने जाएंगे सो आपको नंबर्स याद होंगे तो आप अपने आर्ट आर्टबोर्ड का नंबर वहाँ पे दे सकते हैं। So this is how you can rename your artboards अपनी आसानी के लिए, ताकि आपको पता चले कौन से आर्टबोर्ड के ऊपर कौन सा आर्टवर्क है। आप इनको रीअरेंज भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप चाहते हैं कि इमेज वाला आर्टबोर्ड नंबर वन बन जाए और सॉलिड वाला नंबर टू बन जाए। सो इनकी यहाँ पे तो पोजीशन चेंज नहीं हुई, लेकिन जब आप सेव करने जाएंगे और अगर अब आप नंबर वन वहाँ पे असाइन करते हैं तो वो इमेज वाला आर्टवर्क आपको सेव करके देगा और टू के साथ सॉलिड बैकग्राउंड वाला सेव करके देगा। बिल्कुल ऐसे ही हम लेयर्स पैनल में आते हैं और यहाँ पे अगर आप अपनी लेयर्स को रीनेम करना चाहें, हम यहाँ से एक लेट्स क्रिएट अनदर लेयर, ठीक है, इसको एक नाम असाइन कर देते हैं जी, दैट इज़ uh, बिल्कुल वही जो हमने आर्टवर्क्स को आर्टबोर्ड्स को असाइन किया था। सो इसको इमेज कर लेते हैं और इसको हम कर लेते हैं quotation solid. So let's move the layers. यहाँ से हम लेयर्स को मूव कर लेते हैं। John Mango, so this one is the solid, और इस पूरे ग्रुप को हम मूव कर लेते हैं इस वाले सेक्शन के अंदर, राइट। सो अब ये अगर मैं इसको यहाँ से हाइड करूँ, आ, हम इसमें वापस जाते हैं और यहाँ से हमें अपने कंटेंट को इस इमेज के ऊपर लेके आना पड़ेगा टू मेक इट विजिबल।
ठीक है। और इसके बाद अगर मैं आपको हाइड करके दिखाऊं तो ये हमने दो ग्रुप्स बना दिए। One group is the quotation solid, इसको यहाँ से हाइड करके देखते हैं। सो, जितना भी आर्ट वर्क था सॉलिड वाला वो रिमूव हो गया, हाइड हो गया। और अगर मैं इसको यहाँ से हाइड करूँ सो ये वाला सारा आर्ट वर्क हाइड हो गया। So this is a very good practice. अगर आप अपनी लेयर्स को रीनेम कर लेते हैं, फॉर एग्जांपल ये रेक्टेंगल लिखा हुआ है, so let's give it a name as solid background, ठीक है। और इसमें हम और भी देख सकते हैं, सपोज यहाँ पे क्लिप ग्रुप है, so let's rename it as background, G R O U N D, background image, B को कैपिटल कर लेते हैं और इसको जी हम क्लिपिंग शेप और इसको हम कर लेते हैं ओरिजिनल इमेज। सो अगर आप अपनी लेयर्स को रीनेम कर लें, that's a very good thing, that's a very good practice. और this is how you can rename the layers. आप अपने लेयर्स को हाइड कर सकते हैं, उनको लॉक कर सकते हैं। सो लॉक करने से क्या होगा, so let's have a look on it. मैं इस सॉलिड बैकग्राउंड को लॉक कर रहा हूँ। सो अब मैं अपने माउस से सिलेक्शन टूल से इस लेयर को मूव नहीं कर सकता जब तक मैं इसका लॉक ख़त्म ना कर लूँ। सो ये बहुत जगह पे यूज़ होता है। फॉर एग्जांपल आपने इमेज को प्लेस कर लिया, लेकिन आप जब अपने कंटेंट को मूव करते हैं सो इमेज भी बार बार आपको तंग करती है, वो डिस्प्लेस हो जाती है अपनी जगह से, अपनी पोजीशन चेंज कर लेती है। तो इसका बेहतर तरीका ये होता है कि इस इमेज को लॉक कर लें और उसके बाद आप जो इस आर्ट बोर्ड के ऊपर काम करना चाहते हैं आप वो बड़ी आसानी से कर सकते हैं। So these were the few important things जो कि आपसे शेयर करना ज़रूरी था। Let's give it a try और देखें कि आप ये सब कुछ मैनेज कैसे करते हैं। See you in the next lesson. Thank you so much.